Hello ji, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ matarmashroom की सब्ज़ी। उसके लिए मैंने ये थोड़ी तैयारी की है। ये हरा धनिया है जो मैंने साफ़ करके धो करके रख लिया है और ये आजकल ताज़ा मटर आ रही है तो मटर मैंने निकाल के रख लिया है फलियों से। ये चार टमाटर लिए हैं, छोटे साइज़ के हैं और ये तीन हरी मिर्ची हैं, लहसुन है थोड़ा सा और ये एक अदरक का टुकड़ा है और चार प्याज लिए हैं और ये मशरूम है हमारे पास। अभी मैं इसको धो करके गर्म पानी में भिगो करके रख दूँगी। गर्म पानी मैंने डाल दिया है और मशरूम मेरे को ताज़ा नहीं मिल पाई, ये दो या तीन दिन पुरानी है। ब्लैक ब्लैक सा जो दिख रहा है उसका यही मतलब है कि मशरूम बिल्कुल ताज़ा नहीं है। आपके पास अवेलेबल हो तो आप ताज़ा लें। और ये मैंने अभी कढ़ाई में सरसों का तेल डाल दिया है। घर तेल गर्म होने के बाद मैंने ये जीरा डाल दिया है। जीरा जैसे ही भुन जाएगा, मैंने रफली जो है सब्जियां काट के रखी हैं, बहुत बारीक नहीं काटी हैं। और ये मैं इनको अच्छे से भून लूँगी तेल में। प्याज मैंने डाल दिया है कढ़ाई में और प्याज डालने के बाद कुछ मिनट बाद ही मैं इसमें ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची डाल दूँगी और इसके बाद मैं ये टमाटर डाल दूँगी। और टमाटर के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ मसाले, कुछ अभी डालेंगे मसाले, कुछ बाद में। ये नमक डाल दिया है। नमक से जो है सब्जियां जल्दी गल जाती हैं, स्वाद अनुसार कम ज़्यादा आप डाल सकते हैं। और ये मैंने हल्दी डाल दी है और इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए ढक्कन लगा कर रखेंगे। ढक्कन लगाने से मसाला हमारा और जल्दी पकेगा। ये ढक्कन लगा दिया है। अभी कुछ मिनटों में ही ये मसाला हमारा तैयार हो जाएगा। ये देखिए सब्जियां जो हैं हमारी लगभग तैयार हैं। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद इसका ठंडे होने का वेट करेंगे। जैसे ये ठंडा हो जाता है हम इनको मिक्सर में पीस लेंगे। और ये मैंने गर्म पानी में मशरूम जो है वो भिगो के रखी थी। आप इनके जो है छोटे-छोटे टुकड़े कर लें और गर्म पानी में भिगो कर रख दें, जिससे कोई गंदगी होगी तो वो बाहर निकल जाएगी गर्म पानी से। और अभी देखिए मैं ये दोबारा से कढ़ाई में तेल डालूँगी और जैसे ही तेल हमारा गर्म हो जाएगा फिर से मैं जीरा डालूँगी। ये डबल छोंक वाली सब्जी है, काफ़ी अच्छी बनती है, एक बार आप भी ट्राई कीजिए। ये तेल गर्म होने के बाद मैंने जीरा डाल दिया है और ये एक तेज पत्ता है, थोड़ी दालचीनी के टुकड़े हैं छोटे-छोटे।
काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है इससे। दालचीनी आयुर्वेदिक जो है ये अच्छी रहती हैं, पेट के लिए भी अच्छी रहती हैं। और अभी इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जैसे ही ये मसाला हमारा तैयार होगा, हम इसमें कुछ और सब्ज़ियाँ जो हैं वो ऐड करेंगे। और अभी जो है गैस हमने बिल्कुल सिम रखी है। ये मसाले मैं कुछ और डाल रही हूँ, वो धनिया पाउडर है, लाल मिर्ची है स्वाद अनुसार, ये गरम मसाला है। और अभी इनको दोबारा से मिक्स करेंगे। ये मिक्स होने के बाद थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। वैसे मसाला हमारा पका हुआ है, ग्रेवी जो है हमारी वो पहले से भी पकी हुई है, लेकिन फिर भी थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे। अभी मैं ये ढक्कन इसके ऊपर लगा देती हूँ और बीच-बीच में हम ये ग्रेवी जो है उसको चलाएंगे। और ये बीच में मैंने मटर डाल दिया है। मटर को गलने में थोड़ा टाइम लगेगा, मसाला तैयार है इसलिए मैंने मटर थोड़ा पहले डाल दिया है। और अभी ढक्कन लगा के थोड़ी देर के लिए फिर पकाया है। अभी देख रहे हैं आप क्वांटिटी जो है ग्रेवी की वो थोड़ी कम हो गई है और मटर जो है उनका कलर भी चेंज हो गया है, थोड़ा लाइट ग्रीन हो गया है। इसका मतलब मटर थोड़ा-थोड़ा पक गए हैं। देखिए बीच-बीच में चलाने की ज़रूरत पड़ेगी, नहीं तो फिर नीचे चिपक जाएगी ग्रेवी। ये मैंने दो गिलास इसमें पानी डाल दिया है। आप जितना आपको पानी चाहिए होता है, जितनी ग्रेवी चाहिए होती है उतना पानी आप डाल सकते हैं इसमें। मैंने दो गिलास पानी ऐड किया है। और अभी हम करते हैं इस पानी के उबलने का वेट। उसके लिए मैं इस पर ढक्कन लगाऊंगी। कुछ देर के बाद जो है हमारा पानी उबल जाएगा। उसके बाद हम इसमें मशरूम डालेंगे। अभी हमारी मटर पूरी तरह से पक गई हैं। और ये मैंने मशरूम जो है थोड़ा-थोड़ा करके सारा मशरूम इसके अंदर डाल दिया है। काफ़ी अच्छी बनती है सब्ज़ी, बना के देखिएगा एक बार। और ये देखिए कितना गंदा पानी निकला है जिसमें हमने मशरूम धोया है। और हम फिर से करते हैं इसके जो है पानी हमने डाला है उसके उबलने का वेट। और जैसे ही हमारा पानी उबलने लगेगा, ये देखिए थोड़ा ग्रेवी अपने आप कम हो जाएगी, पानी वो थोड़ा जल जाएगा या फिर मशरूम जो है वो सोख लेगा पानी को, इसलिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी डालना पड़ेगा। और ये अभी हमारी सब्ज़ी तैयार है। मशरूम डालने के लगभग दो तीन मिनट बाद जो है सब्ज़ी हमारी बिल्कुल तैयार है। अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब व वीडियो को लाइक कीजिए।
बहुत अच्छी महक आ रही है सब्ज़ी से, पूरा जो है घर में महक आ रही है। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो एक बार बना के ज़रूर देखिए, ट्राई ज़रूर करके देखिए।